Good morning students. A very happy Haryana Day to all. So students, why we celebrate on 1st November Haryana Day? So the reason behind this, on 1st November 1966 Haryana को एक स्टेट बना दिया गया था। इससे पहले हमारे देश में 16 स्टेट्स थी और हरियाणा को सेवनटीन्थ स्टेट बना दिया गया था। और रिसेंटली अब हमारे देश में 28 स्टेट्स हैं। सो हरियाणा को स्टेट क्यों बनाया गया था? Why we made Haryana as a state? So the reason behind this, after independence Punjab एक स्टेट थी जहाँ पर हिंदी बोलने वाले पीपल एंड पंजाबी बोलने वाले पीपल दोनों एक साथ रहते थे। बट आफ्टर सम टाइम जो हिंदी बोलने वाले पीपल हैं उन्हें ऑब्जेक्शन हुआ एंड they said कि हिंदी बोलने वाले पीपल की एक अलग से स्टेट होनी चाहिए। सो, बहुत ज़्यादा बातचीत हुई इस बारे में, काफ़ी सालों तक बात हुई। And after that in April 1966 Indian government ने सेटअप किया था शाह कमीशन को रिव्यू लेने के लिए। जो एग्जिस्टिंग स्टेट थी पंजाब, उसका रिव्यू लेने के लिए सेटअप किया था शाह कमीशन को कि एक्चुअल में जो पीपल हैं वो चाहते क्या हैं। और साथ ही साथ ये देखने के लिए भी बोला गया था कि अगर हरियाणा एक न्यू स्टेट बनती है तो उसकी बाउंड्रीज़ क्या होंगी और लिमिटेशंस क्या होंगी। शाह कमीशन ने इन सब चीज़ों को देखने के बाद मई एंड में 1966 मई एंड में अपनी रिकमेंडेशन दे दी थी कि हाँ, एक न्यू स्टेट बननी चाहिए। सो फर्स्ट नवंबर 1966 को हरियाणा एक न्यू स्टेट बन गई। And after that Punjab and Haryana दो अलग अलग स्टेट्स हो गई, पंजाब पंजाबी बोलने वाले पीपल के लिए एंड हरियाणा हिंदी बोलने वाले पीपल के लिए। हरियाणा मेनली जाना जाता है स्पोर्ट्स के लिए एंड कल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए। Haryana is very good in sports and cultural activity. Happy Haryana Day to all. Thank you so much everyone.